क्या हम लोग बारिश में दही खा सकते हैं या बारिश में दही खाने से हमारे स्वास्थ्य पे, हमारे हेल्थ पे कोई बैड इम्पैक्ट होगा? दही या जिसे हम लोग कर्ड भी कहते हैं, उसके कई सारे फायदे होते हैं। एक तो वो बहुत अच्छा प्रोबायोटिक होता है, उसमें बहुत अच्छे कैल्शियम की मात्रा होती है और साथ ही में उसमें प्रोटीन की मात्रा भी बहुत अच्छी होती है। तो ये रेगुलरली डाइट में लेने से तो फ़ायदा है ही, लेकिन सवाल आता है कि क्या हम लोग इसे हर ऋतु में खा सकते हैं? खासकर क्या हमें बारिश में दही का सेवन करना चाहिए या नहीं? तो आगे बढ़ने से पहले मैं हूँ doctor Sushma Jadhav, consulting physician, और ये जो चैनल है जिसका नाम है Health Savvy, जिसमें हम लोग हर वीक इंटरेस्टिंग टॉपिक पे वीडियो लेके आते हैं। तो ये जो वीडियोज़ है उन्हें लाइक कीजिए, बाकी लोगों के साथ शेयर कीजिए, कमेंट में लिख के बताइए कि आपको ये वीडियोस कैसे लगते हैं और कौन से कौन से टॉपिक पे आप और वीडियो देखना चाहते हैं। साथ ही में चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। दही में अपनी एक खटास होती है, लेकिन दही का जो गुण है या अंदर का गुण है वो गर्मी पैदा करना होता है। और साथ ही में ये जो दही है ये हमारे डाइजेस्टिव प्रोसेस को बूस्ट करने में, उसको बढ़ाने में, उसे सिंपल करने में हेल्प करता है। इसलिए चाहे गर्मी का ऋतु हो या चाहे बारिश का ऋतु हो, दही को हमें अपने खाने में ज़रूर लेना चाहिए। लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो हमें ध्यान में रखनी चाहिए जब हम लोग खासकर बारिश में दही का सेवन कर रहे हैं। सबसे पहले तो जो दही है वो फ्रेश होना चाहिए, यानी घर में बनाया हुआ फ्रेश दही अगर खाते हैं तो उससे कोई नुकसान नहीं होगा। दूसरी बात है कि जो दही है वो खट्टा नहीं होना चाहिए या जो उसमें खटास है वो बहुत कम होनी चाहिए। अगर हम लोग घर में दही बना रहे हैं और हम लोग रात में जमा करने के लिए दही रखते हैं तो सुबह जो दही जम जाता है या सुबह जो दही बनता है वो एक तो फ्रेश होता है और उसमें जो खटास होती है वो बहुत कम होती है। तो ऐसा जो दही है वो अपने खाने में लेने के लिए सबसे बढ़िया है। तीसरी बात, खासकर बारिश के मौसम में हमें दही रात के खाने में नहीं लेना चाहिए। तो कोशिश करो कि आप आइदर ब्रेकफास्ट में या लंच के समय में उसे खाने में लें और रात में उसे अवॉइड करें। चौथी बात, चाहे दही कितना भी फायदेमंद हो, जब हम लोग बारिश के सीज़न में शुरुआत शुरुआत में दही खाने में ले रहे हैं तो उसकी क्वांटिटी हमें थोड़ी सी कम रखनी चाहिए। जब थोड़ी सी क्वांटिटी से हमें कोई तकलीफ नहीं हो रही है तो हम लोग उसकी क्वांटिटी धीरे धीरे बढ़ा सकते हैं। पांचवा पॉइंट, जो दही जमा हुआ है उसे बारिश के मौसम की वजह से चाहे आजू बाजू में मौसम कितना भी ठंडा क्यों हो, उस दही को गर्म करके या उसे हीट करके नहीं खाना चाहिए, क्योंकि उसके वजह से जो उसके हेल्थ प्रॉपर्टीज है वो पूरी डिस्ट्रॉय हो जाती है और वो जो है वो हमारे बॉडी को खतरनाक या नुकसानदायक बन सकता है। छठा पॉइंट, पूरी तरह से जम के जो दही तैयार है उसे ही हमें खाने में लेना चाहिए।
आधा जमा हुआ पतला दही हमें अवॉइड करना चाहिए। अभी सातवां और आखिरी पॉइंट, अगर आप बारिश के सीज़न में दही खा रहे हो और उसके बाद अगर आपको गले में दर्द, सर्दी, खांसी, बुखार ऐसी कोई भी चीज़ अगर होती है तो हो सकता है कि आपको दही पूरी तरह से सूट नहीं कर रहा है और ऐसे समय पे आपको दही का सेवन कुछ हफ्तों तक रोकना चाहिए और कुछ हफ्ते के बाद आप फिर से दही का सेवन चालू कर सकते हैं। तो आज हम लोगों ने बात की कि दही का सेवन हर ऋतु में फ़ायदेमंद होता है, लेकिन बारिश में अगर हम लोग दही लेना चाहते हैं तो कुछ चीज़ों का ध्यान देना ज़रूरी है। हम लोग अगले हफ्ते फिर मिलने वाले हैं। Take care.